कि नमस्ता जी पंजाब इंजिनिरिंग इंडोर में आपका बंगत है अभी नंदर है यह मशीन पर इंपल्व मेंटिंग मशीन है यहां पर इसमें जाला जाता है टब में और हिटिंग के लिए इस मशीन में दीजन परनल दो लगाए गए हैं और दो गेफ बरनल लगाए गए हैं इसका हेवी जूटी फांडेशन एमेफ बाड़ी का बनाया गया है यह मशीन में प्रेशर के लिए ब्लोर अटेज्मेंट किया गया है जो आपका बरनल का प्रेशर कितने प्रेशर में चलाना वह प्रेशर कम जादा करके चलाए जा पकता यहां पर मोटर लगाई गई इसमें एवी कापर वैंडिंग मोटर है यह एवन एश भी माड़न है और एक सो पचाफ लिटर टप के पिसिटी इस मशीन की इस मशीन को आप डीजल और गेफ दोनों पर आपरेट करके चला सकते हैं अगर आपके पास में डीजल काम करते करते इसमें खतम हो गया तो यह रेगुलेटर नली अटेज्मेंट किया गया और दो बरनल इस में लगाए गया है आप अपनी टैंक की इस रेगुलेटर से अटेज्मेंट करके गेफ वे काम चालू करते मतलब दोनों से चल सकता है यहां पर इसका प्रेजर कंट्रोल का वाल दिया गया रेगूलेटर का यह स्वेजबोर्ड है यह से बिलोगा चाली हो गया और यह इसका बेस्ट पिलेट है यह एक इंची मोटा है अगर आपका माल इसमें चल रहा है और अचानक फे लाइट चली जाती है और टब रुप जाता है तो आपका माल चेटता नहीं है खराब नहीं होता उसकी इसके बाद इसको आप वाल के ओपन करके खाली कर सकते हैं और इसको फिल्टर करते रहते हैं और मुझे ये मशीन लेना हो तो क्या करना होगा इस मशीन की जानकारी हमारी केटलाग बुक्लेट में पेंज नंबर 40 पे दी गई है और अफील लिटर के ये मार्टल बनते हैं हमारे जो पांच-सो लिटर तक की फाइजों में बनाए जाते हैं मशीन की जानकारी के लिए आप हमारी बुक्लेटट प्राप्त कर फक्ते हैं मने बुक्लेट में हमारे कंपनी के फारे नंबर दिये गए हैHe in नंबरों पे आप इपनी प्राप्त कर फक्ते हैं यह निशल को दी जाती कंपनी द्वारा इफका कोई चार्ज ने लिया जाता आ और फी कही तरह की मशीन बनाई जाती है उन फारी मशिनों की जानकार रेफ में दे गई है बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार